Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ अरबी के पत्तों की शानदार रेसिपी। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो आइए अब हम रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। अरबी के पत्तों की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं पाँच से छः फ्रेश अरबी के पत्ते, जो कि मार्केट में इतनी आसानी से तो नहीं मिलते हैं, लेकिन अगर आपको मिल जाते हैं तो आप मेरी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगी। तो सबसे पहले हम इन पत्तों को अच्छे से पानी से धो लेंगे। उसके बाद हम इन पत्तों की कटिंग करेंगे। हम इन पत्तों को बीच में से कट करेंगे क्योंकि इसके बीच में एक डंठल होता है, हमें वो निकालना होता है। ये देखिए, इसके पीछे इस तरह का डंठल होता है, इसलिए हमें इसे सेंटर में से कट करना होता है। आप चाहें तो इन्हें रेक्टेंगल शेप में भी कट कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पर इन पत्तों को एज इट इज़ रखा है, सिर्फ बीच में से डंठल निकाल लिया है और सारे पत्तों की कटिंग मैंने इसी तरह से की है। आप जो चाहें वो शेप दे सकते हैं। अब हम इन पत्तों पर अप्लाई करने के लिए बेसन का एक पेस्ट रेडी करेंगे। अब हम एक बर्तन लेंगे, उसके अंदर लगभग चार से पाँच टेबलस्पून बेसन डालेंगे। मैंने यहाँ पर चार से पाँच टेबलस्पून बेसन ले लिया है। अब हम इसके अंदर सूखे मसाले ऐड करेंगे। सूखे मसालों में मैंने यहाँ पर लिया है एक टेबलस्पून नमक, एक से डेढ़ टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक टेबलस्पून सूखा धनिया पाउडर। अब हम इन सारे मसालों को एक साथ इस बेसन के अंदर डाल देंगे। ये देखिए, मैंने सारे मसालों को बेसन के अंदर डाल दिया है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए, मैंने सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानी ऐड करेंगे। हमें सारा पानी एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके ही हमें इसमें पानी डालना है और इसे अच्छे से हिलाना है। इसमें किसी भी तरह की कोई भी गुठली नहीं होना चाहिए। हमारा पेस्ट थोड़ा लिक्विड रहेगा। ये देखिए, हमारे पेस्ट की कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह की रहेगी। चम्मच से टपकता हुआ होना चाहिए हमारा पेस्ट। मैंने गैस पर एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं, बट आप जो भी बर्तन लेते हैं उसे पानी से आधा भरना है। अब हम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे और पानी को अच्छे से बॉईल होने देंगे। हमारा पानी गर्म हो रहा है, तब तक हम हमारे पत्तों पर बेसन का पेस्ट अप्लाई कर लेते हैं।
आप चम्मच या हाथ की हेल्प से भी इस पेस्ट को पत्तों पर अप्लाई कर सकते हैं, बट आप चम्मच की बजाय अगर हाथ से इस पेस्ट को पत्तों पर अप्लाई करते हैं तो ये ज़्यादा अच्छे से लगेगा। हमें इस तरह से इस पेस्ट को चारों तरफ फैलाते हुए लगाना है अच्छे से। ये देखिए, मैंने पेस्ट को अच्छी तरह से पत्ते के ऊपर लगा लिया है। अब हमें इसे अंदर की साइड धीरे-धीरे फोल्ड करना है और एक रोल तैयार करना है। कुछ इस तरह से हमें फोल्ड करना है, बिल्कुल हल्के हाथ से, और बहुत ही ध्यान से आपको इसे फोल्ड करना है, वरना इसका मटेरियल जो है वो बाहर निकल जाएगा। ये देखिए, कुछ इस तरह का रोल बनकर रेडी होगा। अब हम सारे पत्तों को इसी तरह से रोल बनाकर रेडी कर लेंगे। ये देखिए, मैंने दूसरे पत्ते पर भी पेस्ट लगा लिया है। आप लोग ध्यान रखें, जहाँ तक हो सके आप पत्ते की साइड्स पर पेस्ट अप्लाई न करें, क्योंकि जब आप इसे रोल करते हैं तब हमारा पेस्ट जो है वो आउटसाइड से बाहर निकल जाता है, जो कि बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। अब हम सेम वही प्रोसेस दोहराएंगे। इसे धीरे-धीरे अंदर की साइड फोल्ड करते हुए हमें रोल करना है। ये देखिए, कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं हमारा दूसरा रोल भी बनकर रेडी हो गया है। हमें सारे पत्तों को इसी तरह से रेडी करना है। ये देखिए, मैंने सारे पत्तों को इस तरह से रोल बनाकर रेडी कर लिया है। ये देखिए, हमारा पानी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसके ऊपर कोई छेद वाला बर्तन रखेंगे, चाहे वो स्टील की प्लेट हो या स्टील का ढक्कन हो, चाहे वो छलनी हो, आटे की छलनी, या फिर इस तरह की सब्जी ढकने की, कवर करने की कोई जाली हो, आप कोई भी चीज़ ले सकते हैं। हमें सिर्फ इन पत्तों को भाप में पकाना है। बस शर्त यह है कि आपकी जो छलनी है वो बर्तन की साइज़ की होनी चाहिए। मैंने यहाँ पर एक स्टील की मैंने यहाँ पर एक स्टील की छलनी ली है, उसके ऊपर मैंने इन सारे रोल्स को अच्छे से जमा दिया है। अब हम इस प्लेट या छलनी को उस बर्तन के ऊपर रखेंगे जिसमें हमने पानी गर्म किया है, और इसे लगभग 10 से 15 मिनट तक ढक्कन लगाकर पकाएंगे। हम इसे 5 से 7 मिनट बाद एक बार चेक ज़रूर करेंगे। ये देखिए, मैंने इसका ढक्कन लगा दिया है। अब हम इसे 5 से 7 मिनट तक पकने देते हैं। हमें ढक्कन बिल्कुल परफेक्ट साइज़ लेना है, नीचे वाले बर्तन के हिसाब से, ना ही बहुत ज़्यादा छोटा ना ही बहुत ज़्यादा बड़ा।
हमारी भाप बाहर नहीं निकलनी चाहिए, वरना हमारा बेसन जो है वो अच्छे से पकेगा नहीं। ये देखिए, इसे पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे एक बार चेक कर लेते हैं और इसे अलट पलट कर लेते हैं। हमें इसे बहुत ही केयरफुली पलटना होता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म होता है। आप चाहें तो चम्मच की हेल्प से भी इसे पलट सकते हैं। आप इसे पलटने में बिल्कुल भी रिस्क ना लें, बहुत ही आहिस्ता से इसे पलटें। ये देखिए, मैंने इन सबको अच्छे से पलट लिया है।
नहीं पलटा।
अब वापस हम इसका ढक्कन लगाएंगे और लगभग पाँच से सात मिनट तक और पकने देंगे। ये देखिए, इसे दूसरी साइड से पकते हुए भी लगभग पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे चेक कर लेंगे। हम इसे चाकू की हेल्प से चेक करेंगे। हम इसमें चाकू की नोक लगाकर देखेंगे कि ये भाप में अच्छे से पका है या नहीं। अगर हमारा चाकू इसके अंदर इजीली चला जाता है तो इसका मतलब ये है कि हमारे पत्ते कटिंग करने के लिए पूरी तरह से रेडी है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए, मैंने इन सबको एक प्लेट में निकाल लिया है। अब हम चाकू की हेल्प से इसकी कटिंग करेंगे छोटे-छोटे पीसेस में। अब हम सारे रोल्स को इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में Oil गर्म होने के लिए रख दिया है। हमें Oil को अच्छे से गर्म करना है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे लगभग हाफ टेबल स्पून जीरा। जीरे को अच्छा सा तड़कने देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे लगभग एक टेबल स्पून लहसुन का पेस्ट। इसे अच्छे से हिलाएंगे और हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने देंगे ताकि इसका कच्चापन अच्छे से निकल जाए। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे ये सारे अरबी के पत्तों की कटिंग। अब हम इसे अच्छे से हिलाएंगे। अच्छे से हिलाने के बाद इसका ढक्कन लगाकर लगभग पाँच मिनट तक इसे पकने देंगे। ये देखिए, इसे लगभग पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे चेक कर लेते हैं। इसका कलर पहले से हल्का सा चेंज हो चुका है, आप देख सकते हैं। ये हल्के से ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसे पाँच मिनट तक खुला पकाएंगे ताकि ये अच्छी कुरकुरी और क्रिस्पी हो जाए। इसे खुला पकते हुए लगभग पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं हमारी सब्जी बनकर बिल्कुल रेडी हो गई है। ये कितनी कुरकुरी और क्रिस्पी लग रही है देखने में।
हमारी सब्ज़ी खाने के लिए पूरी तरह से रेडी है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए, मैंने इसे प्लेट में निकाल लिया है। आप देख सकते हैं हमारी सब्ज़ी कितनी यम्मी लग रही है देखने में। ये खाने में भी बहुत ही यम्मी टेस्टी लगती है। आप मेरे इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। आपको मेरी अदर रेसिपीज़ की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ आप मेरे इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.